Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम Reliance Industries Limited के बारे में जानेंगे। पहले मंथली टाइम फ्रेम में इसका एनालिसिस करेंगे, उसके बाद हम वीकली टाइम फ्रेम में जाएंगे और इसके टारगेट कौन से निकल के आते हैं ऊपर के साइड पे, क्योंकि बहुत अच्छे पैटर्न में अभी ये ट्रेड कर रहा है। जैसे ही ये पैटर्न का ब्रेकआउट हो जाएगा तो हमें और 600-700 पॉइंट की मोमेंटम मिल जाएगी। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, और 600 पॉइंट की मोमेंटम ऊपर के साइड हो सकती है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और वीडियो एंड तक देखिएगा दोस्तों, तभी सारी चीजें आपको ठीक से समझ आ जाएगी। तो चलिए बात करते हैं कि Reliance इंडस्ट्रीज अभी जो ट्रेड कर रहा है वो लगभग 2607 रुपीज के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और अभी जो हमने एनालिसिस के लिए टाइम फ्रेम कंसिडर किया है वो मंथली टाइम फ्रेम किया है। मंथली टाइम फ्रेम हमने इसीलिए कंसिडर किया है क्योंकि हमें मंथ ऑन मंथ रिकॉर्ड पता चलता है। आने वाले छह महीने में, सात महीने में, नौ महीने में कहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है, उसका अच्छा खासा हमें एक पिक्चर क्लियर मिलता है। इसलिए मैंने पहले मंथली टाइम फ्रेम कंसिडर किया है, उसके बाद हम वीकली टाइम फ्रेम में शिफ्ट हो जाएंगे, उसके बाद हम डेली टाइम फ्रेम में शिफ्ट हो जाएंगे, तो हमें पता चलेगा कि क्यों बाय करना है और कहाँ पे बाय करना है। ये अगर दो क्वेश्चन आपके माइंड में क्लियर हो जाएंगे तो आपको पूरा आइडिया आ जाएगा। तो उसके बाद आप इसको कंसिडर कर सकते हो अपने पोर्टफोलियो में। तो आपको पता ही होगा Reliance इंडस्ट्रीज जो स्टॉक है फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है। ये सबसे पहला रीजन हो जाता है उसका, फंडामेंटली ये स्टॉक बहुत ही स्ट्रांग है। ठीक है, आपको तो इसके नंबर्स अच्छे खासे पता ही होंगे, अगर नहीं पता है तो गूगल कर सकते हो सिंपली, वहां पे बहुत सारी जानकारी डिटेल में मिल जाएगी। सेकेंड पॉइंट है कि अभी जो ये पैटर्न में ट्रेड कर रहा है, अभी जो ये पैटर्न में ट्रेड कर रहा है ये बहुत अच्छा पैटर्न है। तो ये पैटर्न का जैसे ही ब्रेकआउट होगा तो आपको पता ही है बहुत अच्छे टारगेट अनफोल्ड होने वाले हैं। थर्ड पॉइंट निकल के आता है कि अपने ये ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। कोई भी स्टॉक अगर अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड करता है तो जैसे ही ऑल टाइम हाई ब्रेक कर देता है तो ऊपर की तरफ और अच्छे खासे टारगेट अनफोल्ड होते हैं। ये तो आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो आज पता चल जाएगा। ठीक है, तो ये तीन चीजें हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि ये कौन से पैटर्न में ब्रेक अभी ट्रेड कर रहा है। जो मैंने बार-बार कहा कि ये अच्छे खासे पैटर्न में ट्रेड कर रहा है, अच्छे खासे, तो वो पैटर्न सबसे पहले देख लेते हैं कि यहाँ पे अगर आप ठीक, ठीक से देखोगे तो यहाँ पे एक चैनल का पैटर्न बन चुका है ऑलरेडी। ठीक है, तो ये जो चैनल में मार्केट ट्रेड कर रहा है तो ये मान सकते हो 2022 से ये इसी के बीच में ट्रेड कर रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। तो ये जो अपना लो है ये थोड़ा थोड़ा करके स्लाइटली ऊपर की तरफ शिफ्ट कर रहा है। अगर मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा दूं तो आपको ठीक से दिखाई भी देगा। चलिए यहाँ पे देख ले, यहाँ पे देख सकते हो आप, जो फर्स्ट लो लगाया था इसने लगभग 2160 के आसपास था। सेकंड जो लो लगाया था इसने लगभग 2200 के अराउंड लगाया था, और थर्ड टाइम जो लो लगाया है लगभग आप कंसिडर कर सकते हो 2240। ठीक है, तो ये जो लो है ये धीरे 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 ऊपर शिफ्ट होता है। तो अगर कोई प्राइस नीचे से ऊपर जा रही है तो इसका मतलब सिंपली क्या है, आपको पता ही चला होगा कि उस स्टॉक में अच्छी खासी नीचे के लेवल पे बाइंग हो रही है। सिंपली इसका यही मतलब निकल के आता है। ये हो गया रीजन फर्स्ट। सेकंड रीजन जानेंगे हम। यहाँ पे अगर आप ठीक से देखोगे एक डब्ल्यू पैटर्न भी बन रहा है, ठीक है। और डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट कब होता है आपको पता ही होगा, जैसे ही उसका नेकलाइन ब्रेक होगा तो ऊपर की तरफ आपको ब्रेकआउट मिलेगा। ये हो गया आपका फर्स्ट डब्ल्यू पैटर्न का पैटर्न। सेकंड हो गया ये चैनल का पैटर्न, ठीक है। तो दोनों पैटर्न का ब्रेकआउट सिमिलर स्पॉट पे आ रहा है, सेम प्राइस पे आ रहा है, इसीलिए इसका जब भी यहाँ से ऊपर की तरफ भागना ये स्टॉक शुरू करेगा तो सबसे पहला जो टारगेट निकल के आएगा, सेकंड आएगा, थर्ड आएगा, उसके बारे में भी डिस्कशन करते हैं। और एक आपको चेक पॉइंट यहाँ पे देना चाहूंगा मैं कि मैंने जो थर्ड पॉइंट बताया था कि ये ऑल टाइम हाई ब्रेक करेगा तो ऊपर की तरफ और ज्यादा टारगेट अनफोल्ड करेगा। तो चलिए हिस्ट्री में देखते हैं क्विकली कि ऐसे पहले कभी हुआ था क्या कि ऑल टाइम हाई क्रैक किया और उसके ऊपर और सारे पॉइंट निकल के आ गए। यहाँ पे देख सकते हो आप, ये लॉकडाउन के साम लॉकडाउन के टाइम पे इसका जो हाई था लगभग 1600 के अराउंड था। जैसे ही इसने हाई ब्रेक किया, आपको तो स्टोरी पता ही चली होगी, अभी ये 2600 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो उसने टू मंथ के अंदर वहां से लगभग 600 पॉइंट की मोमेंटम दिया था। तो सिमिलर पैटर्न यहाँ पे अभी बन के आ रहा है। चलिए और एक बार चेक करते हैं कि पहले हिस्ट्री में और बार एक और पहले कभी ऐसा हुआ था क्या। तो यहाँ पे देखिए, ये लगभग 2017 का हाई था और ये जो हाई था ये 900 के अराउंड था, ठीक है। जैसे ही इसने इसको ब्रेक किया, दो ही मंथ के अंदर फिर से यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि मोर देन 400 पॉइंट का यहाँ पे उसने मोमेंटम किया है, ठीक है। तो ये दो बार हो गया। आप अगर खुद चार्ट जाके देखोगे तो आपको पता चलेगा हर टाइम अगर ऑल टाइम ब्रेक करता है तो ऊपर की तरफ अच्छे खासे टारगेट निकल के आते हैं, ठीक है। अभी ये चीजें हमें पिक्चर क्लियर हो गया कि एक चैनल पैटर्न में ट्रेड कर रहा है, सेकंड डब्ल्यू पैटर्न भी यहाँ पे अच्छा खासा दिख रहा है, तो हमें कब बाय करना चाहिए, कहाँ पे बाय करना चाहिए, ठीक है। तो वो जानने के लिए हमें वीकली टाइम फ्रेम में जाना पड़ेगा। तो चलिए मैं सिंपली इसको वीकली टाइम फ्रेम में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो जैसे हम वीकली टाइम फ्रेम में आते हैं तो हमें पता चलता है कि ये जो स्टॉक है सिमिलर रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है बहुत टाइम से। यहाँ पे अगर देखोगे आप तो आपको अच्छे से दिख भी रहा होगा, नीचे की तरफ अगर देखोगे तो सितंबर महीने से, ठीक है, तो सितंबर महीने से यहाँ पे देखो, सितंबर मंथ से ये अभी तक सिमिलर प्राइस रेंज के अंदर ट्रेड कर चुका है। ये पैटर्न जो है इसको कंसोलिडेशन फेज बोला जाता है। मंथली में हमने अलग पैटर्न देखा था, वीकली में हमें अलग पैटर्न दिख रहा है। तो ये पैटर्न को कंसोलिडेशन फेज बोला जाता है। कोई भी स्टॉक जितना लंबा कंसोलिडेशन फेज में ट्रेड करेगा, जितना ज्यादा टाइम अपना कंसोलिडेशन फेज में स्पेंड करेगा, उतना अच्छा ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन हमें मिल सकते हैं, ठीक है। तो इसी पैटर्न के ऊपर मैंने कल भी एक वीडियो बनाया है, जो पैटर्न हमें टाटा स्टील में ऑलरेडी देखने के लिए मिला है। तो उसमें मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि कहाँ पे आप बाय कर सकते हो और कैसे बाय करना है, कितना स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। वो वीडियो की लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी और एंड स्क्रीन में भी लगा दूंगा, तो वो वीडियो जरूर देखिएगा। बहुत सारी अच्छी खासी चीजें मैंने उसमें एक्सप्लेन की है। तो चलिए टॉपिक पे वापस आते हैं। तो यहाँ पे हमें पता चला कि ये कंसोलिडेशन फेज में मार्केट ट्रेड कर रहा है। तो हमेशा कंसोलिडेशन जो फेज होता है वो इसीलिए होता है कि वहाँ पे बायर और सेलर अपने अपने ट्राई से ट्राई करते हैं कि सेलर चाहते हैं कि स्टॉक को नीचे लेके जाए, बायर चाहते हैं कि स्टॉक को ऊपर लेके जाए। ये तो हो गया उसका फंडामेंटल एनालिसिस, मतलब दोनों का अपना अपना एक पर्सपेक्टिव होता है, लेकिन हमें उन चीजों में पढ़ना नहीं है। हमें सिंपली ये देखना है कि हम कहाँ पे बाय कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे लिए बाइंग प्राइस होना चाहिए, वो अच्छी जगह पे होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि बाइंग आपने कर लिया और उसके साथ ही मार्केट नीचे आ गया, नहीं, आप एग्जैक्ट टाइम पे सही जगह पे अगर बाय करोगे तो आपको वहाँ से प्रॉफिटेबिलिटी आपकी बढ़ जाती है। तो ये स्टॉक बाय करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट कीजिएगा, उसके बाद ही आप बाय कर सकते हो। मैं सिर्फ ये educational पर्पज के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता चला कि जो नीचे का लेवल है कंसोलिडेशन फेज का, इसका नीचे का लेवल है 2200। ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं यहाँ पे इसको अलग से लिख देता हूँ, 2200 है नीचे का लेवल ट्रेड करने का, और ऊपर का लेवल आपको तो पता ही है 2853, मतलब ऑल टाइम हाई है, लेकिन वो नहीं कंसिडर करेंगे, उसके थोड़ा सा नीचे 2800, ठीक है। तो ये अगर आप देखोगे अच्छे से तो इसके बीच में फिर से एक बार 600 पॉइंट का डिफरेंस आया। मैंने अभी आपको एक क्वालिटी चेक दिया था, मंथली टाइम फ्रेम में हमने जाके देखा था कि ऐसा ही डिफरेंस आता है तो बहुत बड़ा टारगेट ऊपर की तरफ निकल के आता है। तो चलिए इसको डिटेल में देखते हैं कि क्या हो सकता है। तो 600 पॉइंट के रेंज में ये पिछले लगभग, अ, मान सकते हो 17-18 मंथ से यही इसी में ट्रेड कर रहा है। तो अगर इसी चार्ट को आप जूम करके ठीक से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे ऑलरेडी ये पिछले 6-7 वीक से ऊपर की तरफ भागे जा रहा है, ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम में। लेकिन आपको बाय कहाँ पे करना है ये पॉइंट जरूरी हो जाता है। अभी ये जो हाई दिख रहा है आपको, ये 2640 का दिख रहा है, ठीक है। तो आपका जो एंट्री होगा वो होगा 2640 के ऊपर होगा, ठीक है। तो इसको मैं एंट्री लिख देता हूँ। आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए दोस्तों 2530, ठीक है, 2530 यहाँ पे आता है, ठीक है, ये आपका होना चाहिए स्टॉप लॉस, और ये हो गया आपका एंट्री प्राइस। तो ये जो एसएल निकल के आएगा 2530, अगर आप देखोगे तो एसएल आपका निकल के आ रहा है 90 पॉइंट्स का, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हो। 90 पॉइंट का एसएल आ रहा है, आप सोचोगे बहुत बड़ा एसएल आ रहा है, लेकिन टारगेट भी तो आपको बहुत बड़ा मिलने वाला है। अगर आप वन इस टू वन भी कंसिडर करोगे, यहाँ से 2640 से वन इस टू वन ऊपर की तरफ हम प्लॉट करेंगे तो सबसे पहला टारगेट निकल के आता है 2740 यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहला जो टारगेट निकल के आएगा 2740, ये आपके 90 पॉइंट आपको रिटर्न देगा, प्लस 10 पॉइंट का बोनस देगा, मतलब 100 पॉइंट फर्स्ट आपको मिल जाएगा, 100 पॉइंट मिल जाएगा। जैसे ही आपका फर्स्ट टारगेट आता है, ठीक है, बहुत बड़ी बात है, जैसे ही आपका फर्स्ट टारगेट आता है तो आपका stop loss cost to cost आना चाहिए, मतलब जहाँ पे एंट्री किया था उसी के आसपास आना चाहिए, तो आपका इस ट्रेड में रिस्क हो जाएगा जीरो।
आपने ये बात समझ ली, आपका इस ट्रेड में रिस्क हो जाएगा जीरो। तो सेकेंड टारगेट कहाँ पे आएगा? ऑब्वियसली आपको पता है ऑल टाइम हाई 2853, जो अभी मैंने पहले नंबर बताया था 2853, तो ये हो गया आपका सेकेंड टारगेट, ठीक है। अभी जो मेजर बात है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि 3200, 3300 का लेवल कैसे निकल के आएगा। अभी आप सोचोगे मैंने क्या बोल दिया, 33, 3400 का लेवल ऊपर की तरफ, या ये सही है दोस्तों, क्योंकि ये जो कंसोलिडेशन फेज में ट्रेड कर रहा है ना, इसका जब ब्रेकआउट होगा, ये बहुत जल्द होने वाला है आने वाले टाइम में, जब इसका ब्रेकआउट होगा तो आपका टारगेट कितना होना चाहिए, जिसका जि, सॉरी जिसकी ये जो आपको कंसोलिडेशन फेज दिख रहा है, इसकी जितनी हाइट है उसका ही टारगेट उतना आपको ऊपर प्लॉट करना पड़ेगा। चलिए एग्जैक्टली टूल से हम चेक कर लेते हैं कि कितना टारगेट कहाँ पे बैठ रहा है। तो यहाँ पे जाएंगे हम, इसके अंदर हमें एक प्राइस रेंज करके टूल है, तो सिंपली क्या करेंगे, नीचे से 2200 से यहाँ से 550 पॉइंट का हमें पता चला कि 550 560 का एक कंसोलिडेशन फेज का बॉक्स था, ठीक है। तो उसको सिमिलर हम ऊपर की तरफ प्लॉट करेंगे। यहाँ से 2800 से ऊपर अगर प्लॉट करते हो आप ट्वेंटी, अ, फाइव सिक्सटी पॉइंट का, तो ये आपके आपको पता चला 3360, ठीक है। एग्जैक्टली अगर आप मार्क करके देखोगे तो ये निकल के आता है 34 एंड 10, मतलब आने वाले टाइम में ये और यहाँ से 600 पॉइंट का मोमेंटम देने वाला है दोस्तों। जैसे मैंने पहले भी कहा था, लास्ट टाइम इसने दो बार हिस्ट्री में ये चीजें करके दिखाई है, तो ये टाइम ये जरूर करेगा, ठीक है। तो ये चीजें थी। अभी जाते जाते एक क्विक बाइट लेते हैं हम डेली टाइम फ्रेम में कि क्या हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे डेली टाइम फ्रेम में, ठीक है, मैं इसको कैंसिल भी कर लेता हूँ तो अच्छे से समझ पाएंगे हम। Daily frame, daily time frame में दोस्तों यहाँ पे एक गैप है, अगर आप देखोगे ठीक से तो यहाँ पे आपको एक गैप नजर आ रहा है। तो ये गैप मार्केट जरूर फील करेगा क्योंकि मार्केट में गैप पेंडिंग रहते नहीं है। तो ये गैप जैसे ही फील होगा तो आपको ऊपर की तरफ 3400 का आपका जो ऑल टाइम टारगेट मिलने वाला, अल्टीमेट टारगेट आने वाले 4 महीने 5-6 महीने में मिल जाएगा। तो वीडियो को आपने एंड तक देखा ही होगा, तो वीडियो आपको अच्छा लगा भी होगा। अगर नहीं लगा है तो आप कमेंट बॉक्स में फीडबैक दे सकते हो, और आने वाले टाइम में आपको कौन से स्टॉक के ऊपर वीडियो चाहिए वो बता सकते हो, हम जरूर ट्राई करेंगे उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए। और बहुत सारा प्लान ऑलरेडी हो चुका है कि बेसिक लर्निंग के ऊपर हम फोकस करने वाले हैं, उसके लिए अलग से हम प्लेलिस्ट भी बनाने वाले हैं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा जो भी reliance इंडस्ट्रीज में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।